हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। मैं कुंदन सिंह, आप सभी को मेरे YouTube channel TVL coaching में बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम पॉलिटेक्निक paramedical entrance exam 2020 तथा मैट्रिक का जो biology का बुक है उस बुक से chapter by chapter objective question का अध्ययन करेंगे। तो लगातार आप मेरे वीडियो पर बने रहिए और इस वीडियो पर से लाभ उठाइए। और यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप मेरे वीडियो से लाभ उठा सकें। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट चैप्टर से रिलेटेड है जिसका नाम है जैव प्रक्रम पोषण। पहला प्रश्न है, वैसे पौधे जो पोषण के लिए सड़ी गली चीज़ों पर आश्रित रहते हैं वे क्या कहलाते हैं? सवाल है, वैसे पौधे जो सड़ी गली वस्तुओं पर अपने भोजन के लिए निर्भर रहते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम मृतजीवी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मृतजीवी। मतलब स्वपोषी में क्या होता है? तो वैसे जीव जो अपने भोजन के लिए खुद पर निर्भर होते हैं। परजीवी में क्या होता है? तो वैसे जीव जो अपने भोजन के लिए किसी दूसरे जीवित जीव के शरीर पर निर्भर होकर अपना भोजन ग्रहण करते हैं। लेकिन मृतजीवी में क्या होता है? वैसे जीव जो अपने भोजन के लिए किसी सड़े गले या मरे जीव के शरीर पर स्थित होकर अपना भोजन ग्रहण करते हैं। तो इसलिए राइट ऑप्शन हमारा मृतजीवी हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है, स्वपोषी भोजन के लिए आवश्यक है। स्वपोषी भोजन के लिए क्या आवश्यक है? स्वपोषी यानी हरे पेड़ पौधे। हरे पेड़ पौधे के लिए क्लोरोफिल भी चाहिए, सनलाइट भी चाहिए, एच टू ओ जल और सी ओ टू भी चाहिए, इसलिए इनमें सभी राइट ऑप्शन होगा। थर्ड क्वेश्चन है, इनमें कौन प्रकाश संश्लेषी अंगक है? अंगक पूछेगा तो अंगक में हम हरित लवक पर टिक करेंगे और अंग पूछेगा तो हम पत्ती पर टिक करेंगे। याद रखना है, प्रकाश संश्लेषी अंग पत्ती को कहते हैं और प्रकाश संश्लेषी अंगक हरित लवक को कहते हैं, जिसमें पर्ण हरित होता है, जिसको हम क्लोरोफिल कहते हैं। इसी के कारण पत्ती का रंग हरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में सी ओ टू का कितना परसेंटेज निहित है? तो वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जो है zero point zero three percent है, मतलब 78% क्या है? नाइट्रोजन है, 21% क्या है? ऑक्सीजन है, और zero point zero three percent carbon dioxide है, और अदर में अदर गैसेस, वाटर वेपर और धूल कण है। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में निम्नांकित में क्या नहीं होता है? तो प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया होती है उस प्रक्रिया में इन चारों में से क्या नहीं होता है? तो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा पानी का टूटना, पानी तो टूटता है, ऑक्सीजन का मुक्त भी होता है, और ये CO2 का उपयोग भी होता है, इसलिए CO2 मुक्त नहीं होता है। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में O2 मुक्त होता है, CO2 मुक्त नहीं होता है। CO2 तो पेड़ पौधे ग्रहण करते हैं, इसलिए राइट ऑप्शन हमारा ख हो जाएगा, CO2 मुक्त होना, यही हमारा सही उत्तर होगा। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में यही नहीं होता है, बाकी ये तीनों होता है। अगला प्रश्न है, इनमें किसके द्वारा अमीबा भोजन का अंत ग्रहण करता है? अंत ग्रहण का मतलब खाना खाता है। तो अमीबा जो होता है कूटपाद के द्वारा भोजन को ग्रहण करता है और अमीबा का जो आकार अनिश्चित होता है कूटपाद के बनने और बिगड़ने के कारण ही इसका आकार अनिश्चित होता है। और अमीबा एक कोशिकीय जीव है, साथ ही में यह एक मृदुजलीय सरल प्राणी संपोषी जीव है। और अमीबा को हम और जितने भी एक कोशिकीय जीव हैं उनको हम अमर प्राणी भी कह सकते हैं, क्योंकि इनकी मृत्यु नहीं होती है। और अमीबा में जो जनन होता है द्विखंडन या बहुखंडन द्वारा जनन होता है। अगला प्रश्न है, इनमें से किस छिद्र के द्वारा ग्रसनी ग्रास नली से जुड़ा होता है? इनमें से कौन ऐसा छिद्र है जिसके द्वारा ग्रसनी ग्रास नली से जुड़ा होता है? तो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा निगल द्वार। निगल द्वार से ही ग्रसनी और ग्रास नली जुड़ा होता है। अगला प्रश्न है, ग्रहणी भाग है, ग्रहणी जो है किसका भाग है? तो ग्रहणी जो है छोटी आंत का भाग है। छोटी आंत का तीन गो भाग है, एक को बोलते हैं ग्रहणी, एक को बोलते हैं जेजुनम और एक को बोलते हैं इलियम। इस तरह जैसे क्लास 10 के biology में चैप्टर के अनुसार आगे भी उस चैप्टर से रिलेटेड objective question दिया हुआ है और पीछे भी सबसे लास्ट में भी उस चैप्टर से रिलेटेड objective question दिया हुआ है। तो हम part-1 आगे वाला देख लिए, अब पार्ट 2 पीछे वाला देखेंगे। पीछे वाले में कुल मिलाकर पोषण चैप्टर में 32 क्वेश्चन है, इन, इन 32 क्वेश्चन को हम जानेंगे। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित क्रियाओं में कौन सजीव के मुख्य लक्षण है? तो स्थानांतरण, श्वसन, प्रकाश संश्लेषण। स्थानांतरण मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, सजीव करता है, हाँ करता है। श्वसन करता है, करता है। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है, होती है। इसलिए इनमें सभी राइट हमारा ऑप्शन होगा। सेकंड क्वेश्चन है, कोशिका के किस भाग में सजीवों के सारे गुण विद्यमान रहते हैं? मतलब कोशिका के किस भाग में सजीव के सारे लक्षण होते हैं? तो राइट ऑप्शन होगा जीव द्रव्य। जीव द्रव्य से ही कोशिका बना होता है और जीव द्रव्य के कारण ही अ, हमारे शरीर में जितने भी सजीव के लक्षण हैं वो कोशिका के जीव द्रव्य में ही स्थित होते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, वे सारी क्रियाएँ जिनके द्वारा जीवों का अनुरक्षण होता है उन क्रियाओं को हम क्या बोलेंगे? तो उन क्रियाओं को हम जैव प्रक्रम बोलेंगे। जैव प्रक्रम का मतलब जीवों की प्रक्रिया। ये क ख ग जो दिया हुआ है ये यह भी जैव प्रक्रम ही है, लेकिन जैव प्रक्रम बोलेंगे सारा जैव प्रक्रम हो जाएगा, इसलिए राइट ऑप्शन हमारा घ होगा।
फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन स्वपोषी है? स्वपोषी का मतलब हरे पेड़ पौधे जो अपना भोजन खुद से बनाते हैं। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा, इस सवाल का राइट ऑप्शन हो जाएगा सभी हरे पेड़ पौधे। फाइव नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण से किस पदार्थ का निर्माण होता है? तो प्रकाश संश्लेषण की जब प्रक्रिया होती है तो इस प्रक्रिया के फल स्वरूप कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज का निर्माण होता है, जिसका फार्मूला होता है C six H twelve O six. अगला प्रश्न है, गोबर छाता में किस प्रकार का पोषण होता है? गोबर छाता को हम मशरूम भी बोलते हैं और कुकुरमुता भी बोलते हैं। तो गोबर छाता पौधा है, लेकिन इसमें क्लोरोफिल का अभाव होता है, जिसके कारण यह प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं कर पाता है। इसलिए हम गोबर छाता को मृतजीवी पोषण कहेंगे, क्योंकि ये सड़े गले जीवों पर पनपता है। अगला क्वेश्चन है, पौधों में सूर्य का प्रकाश को अवशोषित करने की क्षमता किसे कहते हैं? पौधों में सनलाइट को अवशोषित करने की क्षमता किसे होती है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्लोरोफिल वर्णकों को। क्लोरोफिल वर्णक रहेंगे तो ही प्रकाश प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में पेड़ पौधे प्रकाश को अवशोषित कर सकते हैं, और ना रहेगा तो न कर पाएंगे। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में गैसों मतलब CO2 तथा O2 का आदान प्रदान किन अंगों द्वारा होता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा पत्तियों में अवस्थित रंध्रों द्वारा यह प्रक्रिया होती है। अगला प्रश्न है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये सवाल बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। सवाल है, मनुष्य के दांत की सबसे बाहरी परत को हम क्या कहते हैं? तो बहुत सारे बच्चे इसमें गलती कर देते हैं, कुछ बोलते हैं डेंटाइन और कुछ बोलते हैं इनामेल। तो राइट ऑप्शन इनामेल होगा, क्योंकि दांत की सबसे ऊपरी परत को इनामेल कहते हैं और इनामल के के बाद जो परत होती है उसको हम डेंटाइन कहते हैं। और डेंटाइन के घिसने से दांत में दंत अस्थि क्षय यानी दांत की बीमारी होती है, जैसे में पायरिया। अगला प्रश्न है, लार इनमें किस ग्रंथि का स्राव है? हमारे मुंह में तीन जोड़ी लार ग्रंथि है, लेकिन सवाल क्या है, लार इनमें किस ग्रंथि का स्राव है, मतलब किस ग्रंथि से लार का स्राव होता है? तो राइट ऑप्शन होगा पैरोटिड ग्रंथि द्वारा लार का स्राव होता है, जो हमारे भोजन को पचाने के लिए काफ़ी ज़रूरी है और इसमें कुछ एंजाइम भी होते हैं जिसके कारण हमारा भोजन पच जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से क्या जठर रस में मौजूद नहीं होता है? जठर रस में क्या नहीं होता है? हमारे पेट में प्रतिदिन तीन लीटर जठर रस का निर्माण होता है। तो सवाल है इनमें से क्या जठर रस में मौजूद नहीं होता है? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा पित्त जो है जठर रस में मौजूद नहीं होता है। पित्त का जो स्राव होता है लीवर से होता है। कहाँ से होता है? लीवर से। यकृत, जिसको जिसको हम हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कहते हैं, इसका वजन डेढ़ के जी होता है और अधिक शराब का सेवन करने से लीवर खराब हो जाता है। अगला प्रश्न है, इनमें कौन मनुष्य की छोटी आंत का भाग नहीं है? तो इलियम, जेजुनम तो भाग है, इलियम, जेजुनम और ड्यूओडिनम तीनों छोटी आंत का भाग है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ख जो होगा राइट ऑप्शन कोलन होगा। कोलन क्या है? यही राइट ऑप्शन होगा, यही छोटी आंत का भाग नहीं है। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सवाल है, इनमें कौन अवशेषी अंग है? अवशेषी अंग का मतलब बेकामिल अंग। तो हमारे शरीर में कुछ अंग ऐसे हैं जिनका कोई काम नहीं है, जैसे में अपेंडिक्स, और इसका आकार बढ़ जाता है तो प्रॉब्लम भी खड़ी होती है, तो अपेंडिक्स का ऑपरेशन होता है। तो हमारे शरीर में बाहरी कान, नाखून, केस, अपेंडिक्स, ये सब क्या है? अवशेषी अंग है। तो ये सवाल है इनमें कौन अवशेषी अंग है? तो अपेंडिक्स जो है अवशेषी अंग है। अवशेषी अंग का मतलब बेकामिल अंग, जिसका हमारे शरीर में कोई भी जैव प्रक्रम में जो अंग भाग नहीं लेते हैं उन अंग को हम क्या बोलेंगे? अवशेषी अंग बोलेंगे। अगला प्रश्न है, मनुष्य में पाचन की क्रिया शुरू होती है तो कहाँ से शुरू होती है? तो मुख गुहा, मुंह से शुरू होती है। जैसे ही हम मुंह में खाना डालते हैं पाचन क्रिया शुरू हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें कौन आमाशय ग्रंथि या जठर ग्रंथि का भाग नहीं है? इनमें से कौन आमाशय ग्रंथि या जठर ग्रंथि का भाग नहीं है? सवाल, आमाशय को हम पेट भी कहते हैं। तो पंद्रह नंबर सवाल का राइट ऑप्शन हो जाएगा मूल पित्तवाहिनी जो है आमाशय ग्रंथि या जठर ग्रंथि का भाग नहीं है, बाकी ये तीनों है। अगला प्रश्न है, इनमें किस रचना के कारण मुख गुहा से भोजन श्वास नली में नहीं जाता है? मतलब हमारे मुख गुहा का जो पाइप है वो श्वास नली के पाइप से ढक जो ज्वाइंट है, लेकिन किस जब हम खाना खाते हैं तो श्वास नली का जो पाइप है उसको बंद कर देते हैं। तो सवाल है कि इनमें से किस रचना के कारण मुख गुहा से भोजन श्वास नली में नहीं जाता है? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा एपिग्लोटिस के कारण नहीं जाता है। एपिग्लोटिस के कारण बंद हो जाता है, जिसके कारण भोजन नहीं जा पाता है। कभी कभी खाना सरकता है या फिर हम सरक सरक जाता है तो नाक से भी पानी निकल जाता है, खाना निकल जाता है। तो अगला प्रश्न है, छोटी आंत में भोजन का पाचन पूर्ण होने के बाद वह क्या कहलाता है? जब छोटी आंत में भोजन, सबसे अधिक पाचन की क्रिया छोटी आंत में ही होती है। जब छोटी आंत में पाचन की क्रिया होती है तो जो भोजन बचता निकलता है उसको हम क्या बोलेंगे? इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चाइल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? चाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित किस रचना की मदद से अमीबा अपना भोजन ग्रहण करता है? तो कूटपाद के द्वारा, कूटपाद की सहायता के द्वारा अमीबा अपना भोजन ग्रहण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्नांकित कौन अमीबा में पोषण प्रक्रियाओं में एक है? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा अंतर्ग्रहण जो है अंतग्रहण पोषण, सॉरी सवाल क्या है, ध्यान सुनिए। सवाल है निम्नांकित किस रचना की मदद से अमीबा अपना भोजन ग्रहण करता है? तो कूटपाद इसका राइट ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है, निम्नांकित कौन अमीबा में पोषण प्रक्रियाओं में एक नहीं है? मतलब पोषण में जो भाग नहीं लेता है इनमें से कौन ऐसी प्रक्रिया है? तो ये तीनों तो भाग लेते हैं, तो राइट ऑप्शन अपघटन होगा जो भाग नहीं लेता है। अगला प्रश्न है, अमीबा में भोजन का पाचन किस अंगक में होता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा भोजन रसधानी में भोजन का पाचन होता है। अमीबा के शरीर में भोजन रसधानी में भोजन का पाचन होता है। अगला प्रश्न है, पैरामीशियम में भोजन का अंतर्ग्रहण शरीर के किस भाग से होता है? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा कोशिका मुख से। क्या होगा? कोशिका मुख से। पैरामीशियम भोजन का अंतर्ग्रहण कोशिका मुख से करते हैं। याद रखना है, अमीबा भोजन का अंतर्ग्रहण कूटपाद द्वारा करता है, जबकि पैरामीशियम भोजन का अंतर्ग्रहण कोशिका मुख द्वारा करता है। तो यह इस तो यह अगला प्रश्न है जो चित्र से रिलेटेड है। सवाल है, अमीबा में पोषण की किस प्रक्रिया को नीचे दिए गए चित्र में दर्शाया गया है? तो देखिए यहाँ पे भोजन है, फिर भोजन बाहर निकल रहा है, निकलने वाला है और यहाँ पर निकल गया है। यहाँ पर मतलब भोजन का बहिष्करण हो रहा है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बहिष्करण इसका राइट ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है, मनुष्य का आहार नाल की लंबाई कितनी होती है? तो हमारे शरीर में जो आहार नाल है उसकी लंबाई लगभग आठ से दस मीटर होती है। और छोटी आंत की बात करें तो छोटी आंत की लंबाई छः मीटर होती है। अगला प्रश्न है, मनुष्य को भोजन के विभिन्न स्वादों का ज्ञान किस रचना की सहायता से प्राप्त होता है? तो सही उत्तर हो जाएगा स्वाद कलिका। हमारे जीभ के ऊपरी सतह पर छोटी छोटी कलिकाएं हैं, इन्हीं कलिकाओं के द्वारा टेस्ट मालूम होता है। अगला प्रश्न है, दांतों की अच्छी प्रकार सफाई न करने से दांतों पर बनने वाला एक स्थायी परत क्या कहलाता है? तो इसको हम दंत प्लोक कहते हैं। मतलब हम जब दांत को बढ़िया साफ नहीं करते हैं तो दांत के ऊपर पीला रंग का एक परत जम जाता है, जिसको हम दंत प्लोक करते कहते हैं। इससे कारण दांत में बहुत सारी प्रॉब्लम खड़ी होती है, दांत में खोरीला हो जाता है, पायरिया हो जाता है, दांत की बीमारी होती है। अगला प्रश्न है, इनमें कौन मनुष्य के मुख्य गुहा में पाई जाने वाली लाल ग्रंथि नहीं है? नहीं है ये बात हो रहा है तो राइट ऑप्शन हो जाएगा अग्नाशय जो है इसका राइट ऑप्शन होगा। यह भी सवाल चित्र से रिलेटेड है। सवाल है, आहार नाल में क्रमाकुंचन को दर्शाने वाले चित्र में चिन्हित स्थान किस प्रक्रिया को दर्शाता है? तो आहार नाल में दो होता है, एक बार संकुचन होता है, एक बार शिथिलन होता है। संकुचन का मतलब चिपकना और शिथिलन का मतलब फैलना। तो देखिए यहाँ पर तो शिथिलन हो रहा है और यहाँ पे क्या हो रहा है, संकुचन हो रहा है। तो राइट ऑप्शन क हो जाएगा, संकुचन हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा।
इस तरह हम आगे मिलते हैं अगले चैप्टर में। अगला चैप्टर श्वसन है, जो टेंथ क्लास के biology से बनाया गया है, जो मैट्रिक के एग्जाम में के लिए काफ़ी अनिवार्य है, प्लस में पॉलिटेक्निक paramedical entrance exam 2020 के लिए भी काफ़ी अनिवार्य है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।